नमबर 24 तो आईए स्टाट करते हैं कि रहाए कि शो दैट द राइट शर्कुलर कॉन ओफ लीस्ट कर सर्फिस अरिया देखे बचों यह लीज कर सर्फिस एरिया का गया मतलब है लीस्ट का मतलब हो गया मिनमम आप यहां पर इस तरीके से समझ के चलिए ठीक है मिनमम तो अब इस कोशन को कैसे पढ़ेंगे आप इस कोशन को इस तरीके चे पढ़ेंगे show that the right circular cone of minimum curve surface area and given volume. ठीक है तो given volume, volume क्या है? given है मतलब के right circular cone है जिसका volume आपको given है, अब दीखे़ सुझेंट्स अगर कोई right circular कोण है और इसका volume आपको given है, suppose 100 cm cube, ठीक है? यह जो V है, मैं आपको बस स सेंटीमेटर क्योंगे रसक्त अब 100 cm क्यों वॉल्यूम का ठेक है वॉल्यूम फिक्स है यहाँ पर धिया ने वॉल्यूम टेके सैमे है तो अईसा कोन आप बना सकते हैं तो इसका भी वॉल्यम कितना होगा है तो इसका चितना विल्म है और यह देखिए इसका भी वॉलिम है तो इसमें फर्किया है तूमे और भी बन सकते हैं संदीमेटर क्यूब के बहुत सारे राइड सरकलर को बन सकते हैं लेकिन इन तीन का एक्जाम्पल मैंने लिया है तो यहां तीनों में फर्क यह कि इनके सर्फेस एरिया अलग जो इसका कर फेसरी है जो बर्डे किया आप आपने देखी होगी तो इसको बाहर जाके पेंट करो, ठीक है, ब्रश से लेके पेंट करो, तो इसमें अलग पेंट खर्च होगा, इसमें अलग पेंट खर्च होगा, इसमें अलग पेंट खर्च होगा, सब में जो पेंट लगेगा, उसकी quantity अलग-अलग होगी, मतलब की सब का surface area क्या है, अलग-अलग है, तो इन्होंन हम से क्या बोला है इन्होंने हम से बोला है कि हम को क्या प्रूफ करना है right circular कौन जसका curve surface area minimum हो मतलब given volume के लिए हमको curve surface area को minimum करते हुए क्या proof करना है has an altitude equal to root 2 times the radius of the base मतलब फिर से फिम लीचे question हमको given volume लेते हुए यानिके volume को constant मानते हुए कर सर्फेस एरिया को मिनिमम करते हुए यह प्रूफ करना है जो ऑल्टीट्टूड होगा इस कोन का अल्टीटूड मतलब हाइट ठीक है इस प्राइट सर्कूलर कोन की जो हाइट होगी वो किसके एक्वा लोगी रूट टाइम्स दा रेडियस आफ दा बेस तो यह जो हाइट ह होगी है और हाइट कितनी एच है तो आपको क्या करना है आपका जो टारगेट है बहुह हां पर लिख दे रहा हूँ जो आपको टारगेट ए अगर हम सर्फेस अरिया कर साफ से दुन करते हुए ठीक है और वॉल्म को यह जो रूट टू टू टाइम से किसके यह जो राइट सर्कूलर कून का बेस है उसके रेडियस के तो रूट टू टाइम्स यह आपको प्रूफ करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब देखे इस कोशन में भी स्टूडेंस वही प्रॉब्लम होगी आपने लास्ट कोशन सब्सक्राइब करते हैं तो आपने देखा बहुत लंबा जाता है तो उसकी आप प्रैक्टिस करके जाईए मैंने आपको कई बार बोला है कि as a discussion आएगा ठीक है तो ऐसा नहीं कि एक्जाम में आप वहाँ पर एक घंटा लगा रहे हो ठीक है फटा-फट आप उसको खोब प क्या होता है और अगर इस ट्रेंगल में हम पाइथा घ्रम लगाए तो यानिकि जो स्लैंट होगी एल-एल इसपोस्तो है रूट ओवर एच स्कार प्लस आर्सटाइर ओके तो यहाँ से यहाँ जो एला जायेगा वहाँ आसवारूट आफ है स्क्रेंगल प्लस आरस और करेक्ट तो रखते हैं अपर एल्गए बैलुश कहसे जो स्को ही हमको हम को क्या करना है मिनिममं ने लीक तो आप अपनी कॉपी में लिखना हो ठीक है तो आप लिखो कि लिटा सब्सक्राइब इस पाई आर एल्ग वालू कितनी है अब देखे यह होगया है तो आप है सब्सक्राइब तो आप देखो क्या कहीं से एच की वैलू आर के डम में आ सकती है मेरे खाल से आ सकती है यह देखिए यहां से अगर आप एच की वैलू निकालेंगे तो क्या हो जाएगा लूट है कि चैनल आप ले लाख रड़ उन अप आपन 345-2 अया है तो यह देखिए वन पांट वर वन 3 आपके पास वह गई क्या वी ए त्री इंटु वी अपॉन पाइया अगया लेकिन आपको तो धान को चेक्टरी ए सुदेंस आपको एच का स्कॉयर चाहिए तो स्कॉयर इंग बोद साइड इधर भी स्कॉयर कर दीजिया और इधर भी स्कॉयर करिए स्कॉयर को भी मिलेगा स्कॉयर को मिलेगा भी का स्कॉयर भी कॉइ अप देखे यह आपने स्कॉयर की डैल रहे और खास बात दीखें एच चिसकर एक穌र और बेड़ेबल आर के नमें दो नाइन और वी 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 कॉंसेंट आपको बताया था गिवल वॉल्में तो वी कॉंसेंट्री गरेंगे पाई तो होता ही ज़िए तो पाई स्कॉर्ण वी चॉर्ण और र्की पावर फोर तो एच किसका फॉंक्शन मन गा आर अ ठेक है अब हम ए पाई स्क्वाइर आर्डी पाबर्फो घ्र वैलु और प्लस पाई स्क्वाइर ओके यह हो गया तो एस इस एकोल स्टू पाई इंटू आइंडा ब्रैकेट अब देखे इसको आप नहीं सॉल्फ कर पाऊगे क्या है स्वाप इसली सॉल्फ कर सकते हो कैसे आर्ड स्वाइर की न मुल्टिप्लाइं करिया हो यहां तो यहां हो जाएगा पाई स्क्वाइर इंटू आर्गी पावर सिक्स तो यह हो गया से थोड़ा सा मार सुल्फ करते हैं तो यह हो जाएगा पाई इंटू आर ओके अब देखिए यह जो स्कॉएर रूट है यह पूरे में लगा हूए इस पूरे में तो यह स्कॉएर रूट इस नियुमरेटर वाले पाट को भी मिलेगा और फैना मेंडर वाले पाइट को मिलेग यहां पर आपने स्कार णो डिया तो गया प्थाय स्क्वअर इन्टू र्क्वर करेक्ट अब under स्ट्विडलर आइंटु रूट ओवर नाइन वी स्कॉयर आप लस पाइब स्प्राइब और प्रिपावर सिक्स अपॉंग अब देके इसको कैसे सौल फिलिए आपके पास पाई और आर्टी पावर फॉर वाड टेस पावर फ्वायर और इसका होल स्कॉयर एक तिक अब अब आपको पता है आप पावर फोर का अगर आप स्कॉयर रूट लो गया और यह जो नीचे आर स्कॉयर है इसका वार इंटो आ रहे तो एक एक आर से कैंसल हो जाएगा तो नीचे आपके पास बच गया क्या आप यह दे के मोटी मोटी बात करें तो ऐस जो है आपका संपेस एडिया जो है वह आगया आपका पाई शोरी पाई तो नीचा हूपर अब आपका आगया यह क्या स्कॉयर रूट और नाईंवी स्कॉयर नाइन वी स्कॉयर प्लस पाई स्कॉयर आपकी पावर six और whole divided by आ तो S को आपने R का function बना लिए small R जो की variable है अब हम क्या करेंगे यह जो S आया है equation 1 इसको नाम दीजे और इसको differentiate कर दीजे R के respect में first derivative निकाल कर फिर R के हम value निकालेंगे जो की critical point होगा उस critical point को हम check करेंगे second derivative test की help से की की वह maximum है कि में मैं ठीक है और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा आपने जो एच की value निकाली एस्टुडेंट यहां से ठीक है इसको आपको नहीं भूलना है तो मैं कहीं पर HB note कर देता हूं करनी है तो देखिए यहां से अगर हम वापस से square हटा दें दुनों तरफ तो एच की जो वैलू आएगी वो कितनी आएगी वह एच की वैलू जो होगी वो होगी आपकी 3 इंटु वी अपॉन पाई आर स्क्वाइर इसको सपोज आपने एक्वेशन नूबर टू नाम दे दिया मान लीजे या इसको टू दे दिया मान लीजे क्योंकि हमने पहले निकाला था ना अपने कॉपी में इसको आफस दे दिजे तो जब आपका आर का वैलू आ जगा आप यहां रखेगा तो है एच का वैलू रूट तुआ प्रूफ हो जागा बड़ उससे पहले एसको हमको मिनिमिल करना है पहले इतना कॉपी करिए फिर में आगे बताता हूं के सुदेंस यह जो एक्वेशन नमबर टू आई थी इसको हमने थोड़ा रियरेंज कर लिया पाई स्क्वाइर आर की प यहा नुम्रेटर आपका और यह रहा आर देनॉमिनेटर तो क्या होता है रूट इनॉमिनेटर एंटू डियार ऑफ नुमरेटर टिया अनुमिरेटर जाने कि डेवेट अवस्नूमूरेटर एनुक्त भावर श्वार्वेश्स प्लस नाइन बीस्वाय तो डिवाइस नियार प्लस 9V square a 2d by d r of denominator correct तो यह derivative करना है और डिवाइट इड़ेट गाई यहां पर भी हम क्या करेंगे यो जिए गवान अपॉन टू रूट अब एक्स तो है निजो भी आसकों कॉपी कर देंगे यानिके पाई स्कॉरर आर्गी पावर सिक्स प्लस नाइन वी स्कॉरर इंटू टी बाई डिया रॉप दिको अब फॉर्ट फंक्शन का किया अब अंद स्कॉरर यह चिक माइनस देखों यहां पर हम इसको ऐसे कॉपी कर देते हैं पाई स्कॉरर आर्गी पावर सिक्स प्लस नाइन वी स्कॉरर क्यों की डी बाई डी आर ओफार वन होगा जिसको हम कंसीडर नहीं करेंगे ठीक है बिकास यह कॉंट्टिटी वन से मैंटिप्लाइ सब्सक्राइब तो सिंपल यहां और अपन में टू रूट ओवर पाई स्क्वार आरगी पावर सिक्स प्लस नाइन वी स्कॉर इंट्व अब यहां पे डरिवेटिव करो और तो सिंपल है क्या हो जाएगा दिखों पाई स्कॉर तो कोंस्क्रेंट है आरगी पावर सेक्स आगा आगा कि मिल्टिप्लाई करेंगा तो 6 पाइस स्कॉर इंटू आर की पावर में से 1 माइस कर दो 6-1 5 ठीक है प्लस अब देखो नाइन कॉंसेंट है और वी वॉल्यूम भी कॉंसेंट था नाइन वी स्कॉर पॉंसेंट होगा जिसका डेवेटिव कितना हो जाएगा जीरू इतना ही आजाएगा तो हमने इसको ऐसा ही लिख दिया ठीक है उसके बाद माइनस स्कॉर रूट आफ पाई स्कॉर आर की पावर 6 प्लस 9 V स्कॉर ऐसा हो गया और होल डिवाइड़ बाए होल डिवाइड़ आपके पास क्या है आपके पास है आर का स्कॉर कुछ ऐसी क पिर्दर आगे तो देखते हैं किया होता है आप देखें स्टीन्स देखिए आज एंटो शिक्सपाई डिवाई और 6 यह सब म्ल्टिपलाइग में तो दिखो आरे की पावर 6 को यह जाएं निकिए 6-5 स्कॉर एंटू आ कि पावर 6 एक रिचे-क्ष गया नीचे बच और की पावर 6 और प्लस 9 V स्क्वाइर ऐसा कुछ हो गया यहां और माइनस में माइनस में आपके पास स्क्वाइर रूट और यह हम निकाल क्या रहे थे यहां बच गया और यहां बच गया कितना करेक्ट तो देखिए वन और यह जो कॉंटिटी रूट ओवर पाई स्क्वार और घबाइए स्क्वाइब अजया का आप का रूट hon फर आर पाई कि पावर टू जिन ही पाई-स्क्र 어느 Ä IS継ए बस प्लाइब गया तो इतना ही आजाए गानी न ही थ्रीपाई इसक्वाइर आरीपावर दर description और माइनस इसको यहां जब मल्टिप्लाइब करोगा जोनों कॉंटिटी से वे स्वारूट में तो स्वारूट हट जाएगा या निके पाई स्क्वार आर्टी पावर सिक्स प्लस नाइन वी स्वार ऐसा कुछ हमारे पास हो गया ठीक है सुटेंस यह आगया आपके पास क्या सब्सक्राइब कर देंगे तो पूटिंग डिया सब्सक्राइब कर देंगे तो फोड़ा सा पहले सॉल्फ कर लेते हैं ठीक है सुल्फ गंषवार आपके लिए पहलेगर गालना पढ़ेगा ठीक है स्क्रिछल स्वाइर पावर 6 laughs माइनस प्लस माइनस प्लस आवलबी स्क्राइब करेक्ट है एक अलिक्त ना में लिए ओन्ग देता हूं यह जागा क्या है पाइच स्कॉर आप इसके आगे कोई नंबर नहीं लिखा तो आप वन अजीम कर सकते हो अब जो को थिखो थी और माइनस वन क्या होता है टू प्लस का टू होता है लिख दिया हमने वह अगर फ्री एक्स-1 एक्स होता तो टू एक साथ ना तो थी और यह वाली कॉंटि और फिर माइनस वन और यह वाली कॉंटिटी थी माइनस वन टू और यह लिख दो आगे क्योंकि लाइक टूंस है दो पाइच स्कॉर आर की पावर सिक्स प्लस नाइन वी स्कॉर तो यह आ गया आपका क्या यह आगया फर्स डेरिवेट अब क्रिटिकल पॉइंट्स के लिए फॉट करते हैं इसको जी दो की एक वन तो क्या हो जाएगा की स्कॉर आर्टी पावर्स इक्स माइनस नाइन वी स्कॉर अपन रूट ऊवर पास्वार आर्टी पावर जिक्स प्लस नाइन बीस्वायर इस इक्वर इसकोल जीडु़्टू अब देखें सुरेश यह आ तो होगे नियुक्त पता है ना गुट्र पर इनॉमेरेटर को जिरो ना पड़े गा इसका मतलब यह जी रोओना पड़ेगा यह तो नहीं सकता है तो जिसंप्लाइस इन पर सॉल्फ करते हैं यह जो निम्रेटर स्क्सार एक पर 6 इस इकुल स्टू 9D स्कूर राइट में जाके पॉजिव हो गया 0 में हो गया ठीक अब ध्यान दें अगर हम बोदसाइड डिवाइब लगा दें किस्से 2π2 स्कुराइर से लेफ्ट में और 2π2 स्कुराइर से हमने राइट में डिवाइड लगा है तो 2π2 स्कुराइर 2π2 स्कुराइर कैंसल और यहां से जो वैलू आपको मिली है यहां पर हम नोट कर लेते हैं आपको मिला है कि R की पावर 6 is equals to 9V स्कुराइर अपाउन 2π2 स्कुराइर यहां आपको मिला है ठीक है तो देखे बच्चे बोलते हैं R नहीं निकाला है अगर तुमको फिर भी निकालना है तो निकाल लोग क्या हो जाएगा R is equals to इसकी होल पावर यहां से इसकी होल पावर 6 से यहां 6 रूट लग जाएगा यहांने कि 9V स्कुराइर अपाउन 2π2R स्कुराइर की होल पावर 1 by 6 हो जाएगा कोई बात नहीं लेकिन आप खुद दिमाग लगा यह कि R अगर इतना है तो R की पावर 6 इतना ही तो हो क्योंकि अभी हम सेकेंड डेरिवेटिफ टेस्ट करेंगे तो हमको R की पावर 6 का काम पड़ेगा ठीक है पहले आप इतना नोट कर लीजे हमसे मिस्टेक हो गई है यह डियस भाई डियार जब हम निकाल रहे थे तो एक ऐसा इस्टेप आया था उसके बाद क्या किया था गलती से मैंने बस उपर वाले को मैंने सॉल्फ किया था ठीक है और यहां पर सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा इतना रहा था ना सब्सक्राइब कर लीजे आगे सब्सक्राइब करने में फर्क पड़ जाएगा ठीक है तो आप देख लीजे डियस भाई डियार को ठीक कर लीजे यह आपका फस्ट डेरिवेटिव आया इसको को एक्वेशन दे दिजिए सपोज एक्वेशन नूमबर 3 अब हम क्या करेंगे सेकेंड डेरिवेटिव और हम सेकेंड डूरीटिवट टेस्ट निकाल लेंगे कहां पर और आड़ इसको इतने पर यह आर टीवारज इसको सब्सक्राइब और हम आर को क्या दिखाएंगे और को हम अपॉंट ऑफ मिलंब दिखाएं के लिए जो हमारा d2 s by dr square आना चाहिए कहां पर at r is equals to इतने पर यानि कि r की power 6 is equals to 9 v square upon 2 pi r square पर यह जो second derivative है यह आना चाहिए greater than 0 इसका sign अगर positive आ गया तभी हमारा s यानि की curve surface एरिया क्या होगा minimum होगा for a given volume तो आईए करने की कोशिश करते हैं यहां पर फिर से आपको थोड़ी सी परिशानी होगी ठीक है देखें मैं आपको बता दूँ यह जो लिखा हुआ है denominator में ठीक है इसको अगर हम थोड़ा सा ठीक करें तो कैसे करेंगे देखें आर स्क्वार रूट ओवर क्योंकि अभी इसक इंटू हमने किया पाई स्क्वार आर की पावर सिक्स प्लस नाइन वी स्क्वार अब देखें आपने पढ़ा है क्या स्क्वार रूट ओफ एंटू स्क्वार रूट ओफ एंटू बी क्या होता है स्क्वार रूट ओफ एंटू बी होता है ठीक है तो स्क्वार रूट ओफ into square root of b, इसको हम क्या कर फक्ते हैं? इसको हम कर फक्ते हैं, square root of a into b, यानि कि r की power 4 into pi square r की power 6 plus 9v square, इसको अगर आप solve पर होगे, तो आपको मिलेगा r की power 4 into r की power 6, r की power 10, यानि कि pi square into, भाई, यहां multiply गरोगे न, अंदर यहां भी और यहां भी, plus 9v square into r की power 4, अब ऐसा हमने क्यों किया, वो भी आपको पता चलेगा, यानि कि r square into root over pi square r की power 6 plus 9v square की जगा आप यह भी लिख सकते हो, जब आपको जरुबत पड़ेगी, ठीक है, तो अगे है, तो अगे है, differentiating with respect to r, d2s by r d r square is equals to, अब देके, यहां लगेगा आपके पास quotient rule, ठीके, d by dr of numerator, यानि कि 2 pi square r की power 6 minus 9v square, तो यह हो गया, ठीक है, denominator into d by dr of numerator minus numerator, ओके, तो numerator क्या आपके पास, 2 pi square r की power 6 minus, इसको मैं हटा देता हूँ, यहां से, ठीक है, यह आप समझेगा, यह जो value हमने निकाल लिए, यह किसकी है, यह जो denominator यहां लिखाए, यह इसकी value है, चाहिए, तो, denominator into divided x of numerator minus numerator into divided x, नीवाइड दियार, डीवाइड दियार of denominator denominator, denominator क्या है, अब देखिए, यही बात है, यहां आपका जो denominator है, इसको हम ऐसे लिख लेंगे, क्यों, क्योंकि अभी मैं आपको बताता हूँ, pi square, r की power 10, plus 9 v square, r की power 4, आपकी सुविधा के लिए मैं बता दूँ, क्योंकि अभी फिर से आगे जरूद बढ़ेगी, कि यह जो, इसको हमें कहीं यहां लिखना चाहिए, अब इसका काम फिर से पढ़ेगा, r square, root over pi square, r की power 6, plus 9 v square की जो value है, वो है आपके पास, root over pi square, r की power 10, plus 9 v square, r की power 4, ज़रत पढ़ने पर इसको आप ऐसा लिखोगे, इसको आपस आप ऐसा लिखोगे, ठीक है, अब कुछ बच्चे तो समझ भी गया होंगे, कि हमने ऐसा क्यों किया, देखिए, अगर हम इसकी value ऐसी नहीं लिखते, तो हमें, जब हम d by dx of denominator करते हैं, यहां मैं product rule लगाना, प्रकार square first function रहाता, और square root के अंदर ही जो लिखाया R का function, यह second of a product rule लगाते तो बहुत लंपा हो जाता, इसलिए मैंने simply इसको अंदर भेज दिया, जुगाड करके, ताकि मुझे फिर फिफ का derivative निकालना पटे, now divided by, divided by denominator का whole square, जब इसका whole square करोगे, आप तो R square, का square, R की पावर 4 हो जाएगा, और इस quantity का square करोगे, इस square root हड़ जाएगा, यहने की πाई square into R की पावर 6, और plus 9 V square, correct, अब derivative करते हैं, तो यह हो जाएगा क्या, R की पावर 6 into square root of pi square, R की पावर 6, सुरी, R की पावर 2 है, ठीक है, R की पावर 2, यह तो ऐसे ही रहेगा सा, प्लस 9 V square into, अभी अहाँ पे derivative करिए, क्या होगा, 2 pi square, 2 pi square, 2 pi square, तो constant है, R की पावर 6 का, R की पावर 6 का, R के स्ट्रेक में करोगे, 6 आएगा, आगे, 6 तूजा, 12 हो जाएगा, 12 pi square, और ध्यान दे, R की पावर 6 में से 7 minus करोगे, तो R की पावर 5 बचेगा, minus 9 V square, V constant था, 9 V square constant आगे, उसका जिरो हो जाएगा, जिसको हम नहीं लिखिंगे, minus 2 pi square, minus 9 V square, अब देखिए, square root function का derivative क्या होगा, 1 upon 2 root x, root x का 1 upon 2 root x होता है, जिसका 1 upon 2 root इतना, यानि कि pi square, R की पावर 10, और प्लस 9, V square, R की पावर 4, A2, हब अंदर का derivative करोगे, मैं डारेक्ट कर रहा हूँ, जिहान से देखिएगा, इसका जब derivative करोगे, आप तो क्या आजाएगा, pi square तो ऐसा ही रहेगा, ठीक है, R की पावर 10 का derivative, 10 आएगा, आगे, और R की पावर में से 1 minus करेंगे, यानि कि R की पावर 9 आजाएगा, प्लस, देखिए, R की पावर 4 का करोगे तो क्या आजाएगा, 4R Q, 4R Q, 4R के आगे multiply करेगा, 4R 9 जा, 36V square और साथ में R का Q, या आजाएगा, ठीक, अब, divided by, R की पावर 4, इंदा प्रैकेट, pi square, R की पावर 6, प्लस, 9V square, करेक्ट, या आगे, अब इसको हमको थोड़ा सा solve करना है, देखिए, इसको हम थोड़ा trick लगा के solve करेंगे, कैसे, देखिए, यह R की पावर 5 है, और यहां क्या है, R की पावर 2 है, तो इसको R की पावर 6 बनाने की कोशिश करो, कैसे करोगे कोशिश, बताता हूँ मैं आपको, देखिए, इसको आप क्या लख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो, कि इसको आप क्या लिख सकते हो आर की पावर फोर और इंटु वन ठीक है और उससे पहले हमको LCM भी लेना पड़ेगा स्टुडेंट से हम पर ठीक है तो चलिए LCM लेने के लिए बहुत लंबा कर सकता हुए वरना तो आप इसका कहीं सॉल्यूशन देखोगे ना तो वह सिंप्ली लिख देते हैं आप सेकेंड डिवेटिव टेस्ट वी गेट डी टू एस्वाइड डीर स्वाइड रेटर रेटर दिरो हैंस दा सब्सक्राइड इस मिनुम्माइड डिमें और अट जो भी इसा आपको नहीं करना आपको आना चाहिए और आप दिखाओ नहीं तो आपको मार्स नहीं मिलेंगे इंटू इसके नीचे अगर आप मना जीम करोगे यहीं पर आपको बता रहा हूं जब आपको लोगे वन और टू रूट जो भी है इसका तो यह यहां मुल्टिप्लाई ह होगा और वन इस पूर्य में मैं मैंट्बिप्लाई होगा तो ध्यान से करिये यह । होगी चीक है तो ये वाला जो आपका टू है करेक्ट या टू आएगा यहां मल्टिप्लाइए हो जाएगा तो यहां अपके पास 2R स्कुरर और यह कॉंटिटी स्कुरर रूट वाली एक्चल में यह क्या है मैंने आपको पताया था यह जो कौंटिटी है रूट ओवर पाइस स्कॉरर आर्गी पाउर 10 प्लस 9 वी स्क्राइब फॉर इसकी जगह आप क्या लेक्स तो इसकी जगह आप क्या लिख सकते मिल सकते हो यह जली के आर स्कॉरर वार रूट ओवर पाइस स्कूर्य आर की पार सिक्स प्लस नाई वी स्कूर्य ठीक अब देखिए इस कौन्टिटी को आप यहां पर अगर मैटिपलाई करोगे तो आपको क्या मिल लाएगा देखे टू आर स्कॉर्ड जब आर स्कॉर्य में मॉल्टिपलाई वहाँ तो आर की पावर फोर हो जाएगा औ मस्क्राइने के two pi square minus 9 v square ऑके और यहां GP को गाएव और यहां पर देखे गाया वह आरीक पाओ फिक्सम IQ हो गया थीकिन आरीपावर सब्सक्राइब होना चाहिए था यहां पर हो जाएगा क्या आरगी पावर सिक्स ओके इंटू वन का तो कोई मतलब नहीं है रूट और ब्रैकेट में टेन पाई स्क्वार आरगी पावर नाइन प्लस थर्टी सिक्स वी स्क्वार आर क्यों ऐसा हो गया ठिक और ध्यान से चेक क अब लास स्टेप ने माल है जो में इस आया तो यहां मट्प्लाई हो गाल आपक्टू इंटू आरगी पावर टू यहोजगा आरगी पावर शिक्स ओके अध्यान दीजे साथ में क्या हो जाएगा साथ में यह जो लिखा हुए इसका क्या मतलब है इसकी होल पावर बन आप सब्सक्राइब है जब यह नीचे आएगा इसमें मुल्टिप्लाइब तो पावर्स क्या हो जेंगी एक तो बन प्लस वाल अपॉन टू थी अपॉन टू यानिकि पाई स्कॉयर इंटू आरगी पावर सिक्स प्लस नाइन वी स्कॉयर की होल पावर थी मैं टू इतना कॉपी सब्सक्राइब तो आपको जहां जहां आरगी पावर सिक्स दिख रहा है ठीक है वहाँ वहाँ आप यह कॉंटिटी रग दिजिए अच्छा एक चीज और देखेगा क्या क्या यह आरगी पावर सिक्स जो है नाइन वी स्कॉयर बान दूबाय रसकॉयर तो यह एक पॉजिटिव कॉंटिटी ध्यान से करी वैसे कि एक रेडियस एक लेंथ होता है तो उसका जो पावर सिक्स होगा वो भी हमेशा क्या होगा ग्रेटर दें दीरो यह नहीं की पॉजिव ह होगा लेंद पॉजिटिव तो इसकी पॉजिटिव होगा इसका मतलब यह है कि आपको नीचे चेक करने की ज़रूरत नहीं ठीक है ना फिर भी अगर आपको आरगी पावर सिक्स की जगा वैलू रखनी हो नीचे तो आप रख दीजे हम केवल क्या चेक करेंगे हम केवल नि पॉजिटिव भी होगा और देखो यहां पर टू पॉजिटिव और आगी पास इस पॉजिटिव है यानिक इसका जो डिनॉम्नेटर ने टीटू एस वाइट इस वाइट पॉजिटिव होगा की नहीं इस बात को कॉन डिसाइट करेगा इसका नियूमरेटर ओके तो आप अ देखेए पॉजिटिव होगा तभी यह पॉजिटिव हो गया तो निगटिव पॉजिटिव हो जाएगा यह दीटू एस बाइट इसके नियूमरेटर पे और इसका नियूमरेटर भी दिखिए निकालना इजी है ज्यादा आपको समय टेंचन नहीं लेना है मैं बता रहा देखेए लिए दिखिए न अएक रगी पावर फॉर रहे हां और यह अर्ग पावर फाइब इस आर्गी पावब टू इंटूर्ग आर्गी पावर टू रिख सकते हो कि ने लिक सकता हो लेक सकते हो ठीक है तो इसको हमने लिख लिया क्या R की पावर 2 또 R की पावर 3 अभी R पावर 2 और R की पावर 4 यह सब कुछ jakie मेया है आपस में R की पावर 2 इन्टु R की पावर 4 यह मिलके बनादेगा आपका R की पावर 6 तो हो जाए कैसे 2 इक छीज और देना से चेक करिए 2 inirmi 12 कितना होजए आपका 2-12 24 24 आर्टीव और सिंग यह हो गया और यह हो गया आपके पास 12 चला गया पाई स्कॉरर एंटो आर्ट कूब बचा ठीके तो पाई स्कॉयर इंटू ऑर्टू बचा आपके पास ठीक है आपके वह अब अभी हम यहां पर रखेंगे बालू रुक जाओ और प्रैकेट में कपी आप कर लीजए c2 pi square r की पार 6 minus 9 v square in the bracket 10 pi square r9 plus 36 v square r की पार 3 बस मैं numerator चेक कर रहाँ अब इसमें हम आर की पार 6 डी स्क्वार 1 2 pi r square पूट करेंगे ठीक है ना तो चलो पूट करते हैं देखते हैं क्या हो जाएगा 24 आर्गी पावर 6 की जगह 9 v-square upon 2 Pi-square put करेंगे निटो यहां पर क्या है Pi-square अधिको आर्गी पावर 3 यह हो जाएगा देखो इसका क्यूब करोगे तो यहां इसकी होल पावर के हो जाएगी त्री यहां के ढिस्ट्रीय करेगा ऐगा थी का टुक्त रोट यानिक आर क्यूंक की जगा ट्रीक एक अस्टेन पॉल्सर ट्रीदुभ थन्हीं सब्सक्राइब वी अपोन टुब का स्कारूट टू और पाई गास्क्कारूट पाई तो हामने आर्टी कैन थिवी अपॉन रूट टू इन्ट इट भाई पॉसिटिव कॉन्टिटी ठेके ना बस सब्सक्राइग कि नहीं तो रखी जगा हम क्या रिक सकते हैं महां से वैलों यह सकते हैं क्या 3 भी अपॉन रूट टू इंटू पाइं ओके नो यहां पर देखिए पाइज स्कॉर इंटू आर्गी पावर शेक्स कितना है आर्गी पावर 6 से 9 v स्कॉर अपॉन 2 v2 2 प्लस 9 v2 माइनस अब इसको देखिए यह 0 हो जाएगा कैसे जिरो हो जाएगा यहीं सब्सक्राइब करने की कोई जरूरती नहीं आपको क्लियरली कॉंटिटी कैसे दिखरी यहां पर नेगटिव कभी ट्रीफ ट्रीफ पर सॉर प्लस कि साथा देगा भी पोजिटेव है पूरा लैसमे पॉजिटिव इलजीव फॉजिटिव है यह यह लिगी पॉम गुक्रदम तर ढोड़ मतलब at r is equals to what r is equals to 9b square क्योंकि r आपका critical point जा तो आप आप पर कमान टिकरी at r is equals to 9b square into 2 pi square की whole bar 1 upon 6 तो d2 sy dr square at r is equals to this is what greater than 0 और second derivative अगर आपका greater than 0 आ गया क्यों greater than 0 आ गया students क्योंकि इसका जो denominator था ही positive और numerator को हमने positive people दिखा दिया ओके तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह जो आ राया था आपका ठीक है r is equals to this is what is point of minimum point of local minimum point of local minimum for what point of local minimum for the function s यह जो आपकर surface area s था इसका मतलब s is the minimum at r is equals to this तो r की value इतनी ले ले लें अगर हम तो हम h is equals to root to r प्रूफ कर सकते हैं आई यह देखते हैं कैसे कहीं पर हमने h निकाल के रखा हुआ है यह देखिए equation number one में तो equation number one में h is equals to कितना है 3 v upon pi r square अब हम students r हमारा point of minimum आ गया सके लिए अब हम हाइट निकालते हैं तो हाइट हमने कहीं निकाल के रख्यों थी देखिए हाइट क्या था 3 v upon pi r square 3 v upon pi r square जहां पर वी क्या था volume of the right circular cone अब इसको कैसे solve करें तो देखिए इसको इस तरीके से solve करेंगे कि हमारे पास यहां से कि जो रिलेशन आया था आर्गी पावर 6 r k power 6 is equals to 9 v square upon 2 pi r square तो यहां से यहां से वी की वैलो निकाल है कैसे 2 by 2 pi square को देखिए दो बोट साइट हमने 2 pi square से का किया multiply ठीक है यह से cancel हो जाएगा तो क्या आजगा आपके पास 9 v square is equals to 2 pi square r k power 6 9 to divide कर दो दर यह 9 उदर जाकर divide कर देगा ठीक है अब देखिए V square अगर इतना है तो V is equals to क्या हो जागा है इसका square root यानि इसकी whole bar 1 2 अब देखिए क्या हो जाएगा यहां से होगा यह square root सब को मिलेगा टू को अब आए यह से क्या होता है और आपउन में 9 का स्कुरू थी होता है ठीक है तो इस तरीके से वोल्यूम का है कि इसके डिम में काल रिम की व strongest अहां हमने रीडियूस के कृो यहां पर हमको हài्ट at किस लानी है डियूस केतंग में चेंच करो तरफी हई रीडियूस के में अएगी तो तो solve अगर इसको करें तो 3 upon pi r square और volume की जगा आपको ये put करना है तो volume की जगा हमने root 2 pi r q upon 3 put किया ठीक है अब इसको अगर आप सब्सक्राइब ये 3 into इतना है यहां पर denominator में 3 है तो 3 से 3 है ठीक तो यह आगे आपके पास root 2 pi r की power 3 upon में pi r square pi से pi cancel हो गया r cube और नीचा r square r cube को आप r square into r लेख सकते हो तो r square से r square गया तो height is equals to what root 2 into r आ गया ठीक है तो बस यही आपको proof करना था सारी चीज़ा हमने proof कर दी